हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel teaching with Anand Chauhan में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं क्लासिफिकेशन का पार्ट थ्री। जैसा कि पिछली दो वीडियो में हमने हिंदी क्लासिफिकेशन, लेटर क्लासिफिकेशन और आज पढ़ेंगे नंबर क्लासिफिकेशन। तो जैसा कि हमने part one, part two complete कर लिया दोस्तों, आज पार्ट थ्री कंप्लीट करेंगे और आज ही हमारा दोस्तों क्लासिफिकेशन का पूरा चैप्टर फिनिश होने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यदि दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों लाइक कर दीजिए फटाफट, और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जैसे कि मज़ेदार वीडियो आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाफट। दोस्तों आप लोगों के सामने रहा आज का पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों सॉल्व कीजिए दोस्तों इसको फटाफट। नंबर क्लासिफिकेशन इसका दोस्तों पार्ट थ्री है दोस्तों। इसमें दोस्तों आपको मैथमेटिकल नंबर मिलेंगे और आपको उसमें से जो विषम शब्द है ना, यानी जो सबसे अलग है उसको बताना है। तो चलिए बताइएगा दोस्तों, नीचे दिए गए विकल्पों में विषम संख्या या संख्या युग्म को चुनिए। बताइए दोस्तों पहले क्वेश्चन में सबसे अलग कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। बिल्कुल इजी है दोस्तों, जल्दी से बताइए फटाफट इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई। ऑप्शन बी पैंतीस यानी थर्टी फाइव दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो बाकी के तीन ऑप्शन है ना वो नौ से विभाजित हैं। किससे विभाजित हैं दोस्तों? नौ से विभाजित हैं, क्योंकि नौ एकम नौ, नौ दूना अठारह और नौ तिया सत्ताईस, लेकिन नौ के पाड़े में दोस्तों पैंतीस नहीं आता है ना, तो पैंतीस दोस्तों हमारा सबसे अलग हो जाएगा, क्योंकि पैंतीस नौ से विभाजित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, जल्दी से बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों फटाफट क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर कौन सा इसमें विषम शब्द है। ऑप्शन बी दोस्तों फोर्टी फाइव, यहाँ पर दोस्तों विषम संख्या है, क्योंकि दोस्तों जो बाकी की जो संख्याएं दी गई हैं ना दोस्तों बयासी और अट्ठाईस और चवालीस, ये सभी दोस्तों सम संख्याएं दी गई हैं। कैसी दी गई हैं दोस्तों? सम संख्याएं। लेकिन जो दोस्तों पैंतालीस है ना, ये कैसी संख्या है दोस्तों? विषम संख्या है, तो जो पैंतालीस है ये सबसे अलग हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर तीन बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल इजी है दोस्तों, जैसा क्वेश्चन नंबर दो में किया था ना सेम वैसा ही क्वेश्चन नंबर तीन में है दोस्तों। जल्दी से बताइएगा दोस्तों फटाफट, इसको चुटकियों में करना है दोस्तों सॉल्व। ऑप्शन बी यहाँ पर दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बाईस कैसी संख्या है दोस्तों? एक सम संख्या है, जबकि बाकी की संख्या कैसी है दोस्तों? विषम संख्या है। तैंतालीस भी एक विषम संख्या है और तेरह विषम संख्या और इकतालीस भी दोस्तों विषम संख्या है, लेकिन जो बाईस है ना दोस्तों ये कैसी संख्या है दोस्तों? सम संख्या है। तो है ना दोस्तों बिल्कुल इजी।
दोस्तों ये आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल में तो आते ही हैं और साथ में बाकी के भी एग्जाम में ऐसे ही क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने ये रहा क्वेश्चन नंबर चार। फटाफट बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई। ऑप्शन बी हमारा दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो इक्यावन है ना दोस्तों यह एक अभाज्य संख्या नहीं है, जबकि इकसठ, सत्तानवे और नवासी ये तीनों कैसी हैं दोस्तों, यह एक तीनों अभाज्य संख्या हैं, लेकिन इक्यावन अभाज्य संख्या नहीं है। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच। बताइएगा दोस्तों फटाफट इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी से बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पाँच का। बिल्कुल इजी है दोस्तों। देखिएगा दोस्तों जो छब्बीस है ना दोस्तों ये तेरह से विभाजित है और इक्यानवे भी है जो तेरह से विभाजित है और अठहत्तर भी जो तेरह से विभाजित है, क्योंकि तेरह छः अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह दूनी छब्बीस। लेकिन दोस्तों जो चौरासी है ना एट्टी फोर, ये तेरह से विभाजित नहीं है, तो यह सबसे अलग हो गया ना, तो चौरासी दोस्तों यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः बिल्कुल पाँच के ही जैसा है। जल्दी से बताइए दोस्तों फटाफट इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बारह एकम बारह, बारह अट्ठे छियानवे, बारह चौको अड़तालीस। दोस्तों ये भी इसमें क्या है दोस्तों, ये ती, तीनों की तीनों संख्या बारह से विभाजित है, लेकिन जो ऑप्शन नंबर सी है ना दोस्तों फिफ्टी नाइन, ये बारह से विभाजित नहीं है, तो यह सबसे दोस्तों अलग हो जाएगा, है ना दोस्तों, बिल्कुल ईजी। चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में आए हुए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात। अब बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, जल्दी से बताइए फटाफट। बिल्कुल इजी है दोस्तों, अपने माइंड को थोड़ा इधर उधर घुमाइए और जल्दी से बताइए आपको क्या लग रहा है दोस्तों। ये किसी का वर्ग है दोस्तों क्या? नहीं है ना। किसी का क्यूब है क्या? नहीं है ना। तो देखिए दोस्तों ऐसी कंडीशन हम दोस्तों क्या करते हैं, इनकी संख्याओं को हम दोस्तों काउंट करते हैं। जैसे कि आठ और एक और एक, इनको तीनों को आपस में दोस्तों ऐड करेंगे तो आठ एक नौ एक दस कितना हुआ दोस्तों, दस हुआ ना। अब नौ एक तो नौ एक कितना हो जाएगा, यहाँ पर डबल जीरो है तो नौ एक दोस्तों यहाँ पर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब चार तीन सात दो नौ एक दस, इसका भी दोस्तों योग कितना हो गया, दस। लेकिन जो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है ना, इसका योग तो दस हो ही नहीं रहा है, क्योंकि नौ एक दस और आठ आठ अठारह एक उन्नीस, इसका दोस्तों योग कितना हो रहा है उन्नीस, जो सबसे दोस्तों अलग हो गई ना ये संख्या, जबकि बाकी की संख्याओं का योग दोस्तों कितना है दस, लेकिन ऑप्शन नंबर सी में ऐसा कुछ भी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी सबसे अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ। फटाफट बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों। क्या इसमें भी योग हो रहा है, क्या ये वर्ग है, क्या किसी का क्यूब है? जल्दी से बताइए दोस्तों फटाफट क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर क्या हो जाएगा।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यदि आपने चुना है दोस्तों ऑप्शन ए तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका 512। जबकि दोस्तों 512 क्या है? यह एक क्यूब है। और यह किसका क्यूब है दोस्तों? यह 8 का क्यूब है, क्योंकि 8 का वर्ग कितना होता है दोस्तों? चौंसठ, और चौंसठ अट्ठे 512। जो 8 क्वेश्चन नंबर है ना, तो इससे 8 का क्यूब है। और जो 625 है दोस्तों, यह 25 यानी 25 का दोस्तों क्या है? यह 25 का स्क्वायर है, 25 का स्क्वायर है। और जो 1296 है दोस्तों, यह 36 का स्क्वायर है। और जो 2401 है, ये उनचास का स्कोर स्क्वायर है दोस्तों, किसका है? 49 यानी उनचास का दोस्तों स्क्वायर दिया गया है। जबकि 512 क्या है दोस्तों? यह 8 का क्यूब है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 9, जल्दी से बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हुए हैं, सेम टू सेम हूबहू ये ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं दोस्तों। और दोस्तों या तो आप एग्जामिनर आपको इसमें से संख्याएं को चेंज भी कर सकता है। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 दोस्तों आपको कुछ ऐसा नहीं लग रहा है कि जो सोलह पच्चीस है दोस्तों, इसमें से जो सोलह है ना, ये दोस्तों किसका स्क्वायर है दोस्तों? ये चार का स्क्वायर है। किसका है दोस्तों? चार का है। और जो पाँच है ना दोस्तों, पच्चीस का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों? पच्चीस किसका स्क्वायर है दोस्तों? पाँच का, यानी ये चार का वर्ग सोलह और पाँच का वर्ग पच्चीस। और जो छत्तीस है ना दोस्तों, ये किसका है दोस्तों? छः का वर्ग छत्तीस और सात का वर्ग दोस्तों कितना दिया है? उनचास। और जो दोस्तों ये चौंसठ, ये चौंसठ किसका स्क्वायर होता है दोस्तों? आठ का स्क्वायर होता है ना। और इक्यासी दोस्तों किसका स्क्वायर होता है? नौ का। यानी हमारा लॉजिक दोस्तों सेट हो गया ना कि चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास, आठ का चौंसठ, नौ का इक्यासी। लेकिन दोस्तों पचास किसी का वर्ग होता है क्या? नहीं होता है ना। पच्चीस किसका होता है दोस्तों? पाँच का होता है। लेकिन दोस्तों पचास तो किसी का भी नहीं होता है। यहाँ पर जितनी भी संख्याएं दी गई किसी ना किसी के वर्ग है, लेकिन जो दोस्तों यहाँ पचास दिया गया ये तो वर्ग है ही नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने ये रहा क्वेश्चन नंबर दस। फटाफट बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर बताइएगा दोस्तों जल्दी से, इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर दोस्त यदि आपने चुना है ऑप्शन ए तो बिल्कुल राइट जवाब है दोस्तों आपका तीन सौ बयासी। क्योंकि दोस्तों जो तीन सौ बयासी है ना, ये तीन सौ बयासी के अतिरिक्त जितनी भी संख्याएं दी गई हैं वो दोस्तों ग्यारह से विभाजित हैं, लेकिन जो तीन सौ बयासी है वो ग्यारह से विभाज्य नहीं है, अतः तीन सौ बयासी हमारा कैसा हो जाएगा दोस्तों? राइट हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों छः सौ इकहत्तर में दोस्तों यदि हम ग्यारह को हम भाग दें तो कितना जाएगा? ग्यारह छिक्का छाछठ बार। अब बचा कितना दोस्तों? एक, यानी ग्यारह एकम ग्यारह, यानी भाई इकसठ बार चला गया ना। ठीक उसी प्रकार दो सौ तिरपन में भी हम दोस्तों ग्यारह का भाग देंगे तो ग्यारह दूनी बाईस, बचा कितना? तीन, तो ग्यारह तीन तैंतीस, यानी तेईस से भैया चला गया ना पूरा पूरा भाग। तीन सौ पचासी में भी दोस्तों हम ग्यारह का भाग देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों?
ग्यारह तिया तैंतीस, बचा कितना पाँच, तो ग्यारह पचे पचपन, पैंतीस बार गया ना दोस्तों, पूरा पूरा कट गया। लेकिन दोस्तों जो ऑप्शन ए है ना, इसमें ग्यारह का भाग जाएगा ही नहीं, क्योंकि ग्यारह तिया तैंतीस बचा पाँच, अब बचेगा कितना बावन, तो भैया भाग तो जाएगा नहीं। यानी इसमें दोस्तों क्या हो रहा है, इन तीनों में दोस्तों पूरी पूरी संख्या कट रही है, लेकिन ऑप्शन ए में पूरी संख्या नहीं कट रही है। तो ऑप्शन ए दोस्तों हमारा सबसे अलग हो गया ना, तो दस का ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह, फटाफट बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का, जल्दी से बताइएगा दोस्तों। जबकि ऐसा क्वेश्चन मैं आप लोगों को अभी करवा चुका हूं दोस्तों पिछले क्वेश्चन में। दोस्तों जब आपको लगता हो कि इसमें ना तो दोस्तों ये किसी का वर्ग है ना तो क्यूब है, तो आप पता दोस्तों इनको एक बार जोड़कर घटाकर या किसी का ये भाग तो है नहीं है, यानी किसी संख्या से कट तो नहीं रही है, तो एक बार इनको दोस्तों अपने माइंड में कैलकुलेशन अंदर से ही कर लिया करो, तो इससे दोस्तों आपका टाइम भी बचेगा और क्वेश्चन भी जल्दी से सोल्व हो जाएगा। अब जैसे हमने दोस्तों माइंड लगाया कि जैसे नौ छः आठ सात, ये तो किसी का वर्ग भी नहीं है ना तो किसी का स्क्वायर है, तो दोस्तों कहीं ऐसा तो नहीं दोस्तों इनकी संख्याओं को दोस्तों मैं काउंट कर रहा हूँ, इनकी संख्याओं को ऐड कर रहा हूँ, तो दोस्तों एक बार हम भी ऐड करके देख लेते हैं दोस्तों। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर दिया है नाइन सिक्स एट सेवन और यहाँ पर भी दोस्तों नाइन सिक्स एट सेवन दिया है और यहाँ पर भी नाइन से एट सेवन सिक्स दिया है। तो दोस्तों हमको ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है ना, क्योंकि छियानवे सतासी और यहाँ पर भी देखो दोस्तों देखो सेम अंक आ रहे हैं ना, यहाँ पर भी देखो और ऑप्शन नंबर बी में भी देखो, ऑप्शन नंबर डी में देखो, सेम अंक आ रहे हैं ना, नौ छः आठ सात, नौ छः आठ सात, नौ आठ सात छः, यानी भैया सेम अंक आ रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों सात तो है ही नहीं, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों नाइन फोर एट सिक्स दिया है ना। यदि हम दोस्तों इनका योग करेंगे तो जो इनका योग आएगा वही इनका भी आएगा, वही इनका भी आएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर चार दिया है, बाकी में चार नहीं है, तो option number C right answer हो गया ना दोस्तों। दोस्तों ऐसे हमको अपने माइंड में कैलकुलेशन करनी पड़ती है, लेकिन हमें यहाँ कैलकुलेशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ी दोस्तों, क्योंकि हमने नज़रों से देखा कि भैया सेम अंक है तो भैया सेम ही इनका योग होगा, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह, जल्दी से बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का, बताइएगा दोस्तों जल्दी से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिएगा दोस्तों क्या ये किसी के वर्ग हैं, क्या ये किसी के क्यूब हैं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों अब ऐसा करते हैं दोस्तों, कहीं ये किसी से विभाजित तो नहीं हो रहे हैं दोस्तों। हमको दोस्तों ऐसा लग रहा है कि जैसे ये चार से विभाजित हो, तो देख लेते हैं दोस्तों। यदि हम दोस्तों दो सौ चालीस में यदि हम चार से भाग दें तो चार छः चौबीस या साठ बार चला गया, नहीं पूरा पूरा चला गया ना। एक बार हम तीन सौ चार में भी देख लेते हैं दोस्तों, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचा नहीं, चार छः चौबीस दोस्तों छब्बीस बार चला गया। अब दो सौ बहत्तर में दोस्तों हम देख लेते हैं चार का भाग दे के, चार छिंग चौबीस और चार सत्ते अट्ठाईस ज़्यादा हुई तो चार छिंग चौबीस, तो यहाँ पर दोस्तों बचा कितना दोस्तों तीन और चार हुआ अट्ठे बत्तीस, तैंतालीस बार चला गया दोस्तों। यानी दोस्तों हमारी क्रिया दोस्तों संतुष्ट हो गई, क्योंकि दोस्तों ये सभी तीनों कैसे हो रही हैं, चार से विभाजित हो रहे हैं। अब दो सौ दस को दोस्तों चेक कर लेते हैं। जब दो सौ दस में दोस्तों हम चार का मैंने भाग दिया तो चार पंचे बीस, अब एक बचा दोस्तों चार दूनी आठ, यहाँ पर दोस्तों पॉइंट में आ गया, तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों बाकी के सभी चार से विभाजित हैं, लेकिन ऑप्शन डी दो सौ दस चार से विभाजित नहीं है, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने ये रहा, जल्दी से बताइए फटाफट दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल ईजी है दोस्तों, इसका ऑप्शन तो दोस्तों आपके सामने ही है, तो जल्दी से देख क्या रहे हो, जल्दी से बता दो ना। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर है ना, क्योंकि भैया नौ अट्ठे बहत्तर, आठ सत्ते छप्पन, दस नम्मा नब्बे, लेकिन ग्यारह तो भैया एक सौ पंद्रह से जाएगा ही नहीं ना भाग, यानी सीधी सीधी संख्या कट गई ना, तो हो गया ना ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह, अब इसका भी दोस्तों आंसर बता दीजिए फटाफट, इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर बताइएगा दोस्तों जल्दी से। आपको क्या लग रहा है दोस्तों, जल्दी से अपनी नज़रों को इधर उधर फैलाइए और जल्दी से राइट आंसर बताइए। देखिए दोस्तों तीन दो पाँच एक छः, ये दोस्तों क्या दिया गया है, इनका योग दिया गया है, इनका योग ही तो लिखा है दोस्तों छः, यानी तीन दो पाँच एक छः, चार तीन सात दो नौ, यानी इनका दोस्तों क्या लिखा है, इनका योग लिखा है, इसमें भी दोस्तों योग लिखा है। अब देखिए दोस्तों पाँच चार नौ और नौ तीन दोस्तों होते कितने हैं बारह, और यहाँ पर दिया है तेरह, तो ये दोस्तों सबसे अलग हो गया, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा ना। छः पाँच ग्यारह और ग्यारह चार पंद्रह, यानी भैया सेम दिया है ना इनका योग। यानी इसमें दोस्तों क्या है क्वेश्चन नंबर चौदह में, इन सभी के दोस्तों योग दिए गए हैं तीन दो पाँच एक छः, चार तीन सात दो नौ और छः चार दस पाँच पंद्रह, लेकिन दोस्तों ऑप्शन नंबर सी में योग तो बारह आ रहा है और यहाँ पर दिया है तेरह, तो यही सबसे अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जल्दी से बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल ईजी है मेरे भाई, एक बार नज़रों को तो देखिए कि नज़रें भैया हमारी कहाँ पर जा रही हैं। देखिए दोस्तों पाँच तिया पंद्रह, छः चौको चौबीस, पाँच तिया पंद्रह, छः चौको चौबीस और आठ दूनी सोलह होता है, यहाँ पर सत्रह दिया था दोस्तों, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा ना। सात दूनी चौदह, भैया इनका क्या हो रहा है, इनका तो मल्टीप्लाई हो रहा है। आठ दूनी सोलह होते हैं, यहाँ पर सत्रह कर दिया, सात दूनी चौदह हुआ, छः चौको चौबीस हुआ, पाँच तिया पंद्रह हुआ, लेकिन भैया ऑप्शन नंबर सी में तो सोलह होना चाहिए, यहाँ पर सत्रह दिया तो ये सबसे अलग हो जाएगा ना। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह, जल्दी से बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिएगा दोस्तों ये थोड़ा ना टफ क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन आपको समझना होगा अच्छे से। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर तेरह दिया गया है ना दोस्तों, तेरह, ये तेरह दोस्तों पहले इसका हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें तेरह का क्यूब करेंगे दोस्तों। क्या करेंगे, तेरह का क्यूब, और तेरह का क्यूब कितना होता है दोस्तों, तेरह का क्यूब होता है इक्कीस सौ सत्तानवे। कितना होता है दोस्तों, इक्कीस सौ सत्तानवे। इसके बाद हम इसी तेरह का दोस्तों स्क्वायर करेंगे, तो तेरह का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, एक सौ उनहत्तर। ये माइनस दिया गया तो माइनस और एक सौ उनहत्तर।
जब हम तेरह का एक बार क्यूब करेंगे और एक बार तेरह का स्क्वायर करेंगे तो जब तेरह का क्यूब किया इक्कीस सौ सत्तानवे और तेरह का स्क्वायर करेंगे तो एक सौ उनहत्तर। जब हम इक्कीस सौ सत्तानवे में से एक सौ उनहत्तर माइनस करेंगे तो दोस्तों हमारा दो हज़ार अट्ठाईस आना चाहिए। तो एक बार घटा के आप देख लेंगे, सत्रह में से नौ गया आठ, और यहाँ पर दोस्तों कितना बचेगा हमारा आठ बचा और आठ में से छः गया दो, और यहाँ पर दोस्तों कितना बचा एक, तो एक का एक जीरो और दो बच गया। यानी हमारा दोस्तों क्या हुआ, एक बार क्यूब हुआ और एक बार स्क्वायर हुआ। तो इक्कीस सौ सत्तानवे से जैसे, जैसे हम इसमें एक सौ उनहत्तर माइनस करेंगे दोस्तों दो हज़ार अट्ठाईस आ जाएगा। अब एक बार दोस्तों ऑप्शन नंबर बी को देख लेते हैं, क्या यही क्रिया दोस्तों इसमें भी लागू है। ग्यारह का क्यूब कितना होता है दोस्तों, ग्यारह का क्यूब होता है दोस्तों तेरह सौ इकतीस। कितना होता है दोस्तों तेरह सौ इकतीस। और ग्यारह का दोस्तों स्क्वायर कितना होता है एक सौ इक्कीस। जब हम एक सौ इकतीस, एक हज़ार तीन सौ इकतीस में से एक सौ इक्कीस माइनस करेंगे दोस्तों तुम्हारा बारह सौ दस आ जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सी में दोस्तों, सात का क्यूब कितना होता है दोस्तों तीन सौ तैंतालीस होता है और सात का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों उनचास होता है। जब हम दोस्तों तीन सौ तैंतालीस में से उनचास माइनस करेंगे तो कितना बचेगा दोस्तों, तेरह में से नौ गया दोस्तों चार, यहाँ पर कितना बचेगा दोस्तों एक, तो फिर ग्यारह, तो ग्यारह में से चार गया तो दोस्तों कितना बचेगा दोस्तों, अब यहाँ पर दोस्तों कितना बचा तेरह, यानी तेरह, तेरह में से नौ गया चार। अब यहाँ पर दोस्तों कितना बचा तीन, अब तीन में से चार तो जाएगा नहीं, इससे लेंगे एक हासिल तो कितना बचेगा तेरह, तेरह में से चार गया तो दोस्तों कितना बचेगा नौ। अब यहाँ कितना बचेगा दोस्तों दो, यानी दोस्तों दो सौ चौरानवे बचेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हमने कितना दिया है तीन सौ छत्तीस दिया गया है हमें, लेकिन दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर सभी में क्या हो रहा है दोस्तों, एक बार क्यू हो रहा है और एक बार स्क्वायर हो रहा है और उनको माइनस कर रहे हैं, तो भैया यहाँ पर हमें इनका तो आंसर मिल गया है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों दो सौ चौरानवे आ रहा है, लेकिन यहाँ तीन सौ छत्तीस आ रहा है, तो ये तो भाई सबसे अलग हो गया। अब एक बार ऑप्शन नंबर डी को भी चेक कर लेते हैं दोस्तों। नौ का क्यूब कितना होता है दोस्तों सात सौ उनतीस होता है और नौ का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों इक्यासी होता है। जब दोस्तों सात सौ उनतीस में से दोस्तों माइनस का इक्यासी घटाएंगे तो कितना आएगा दोस्तों छः सौ अड़तालीस आएगा। नौ में से एक गया आठ और बारह में से चार गया आठ और यहाँ पर कितना बचेगा छः, यानी दोस्तों ये भी क्या हो गई, इसमें भी दोस्तों नौ का क्यूब हो रहा है नौ का स्क्वायर, जो ऑप्शन नंबर सी हमारा दोस्तों सबसे अलग हो जाएगा, क्योंकि भैया ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है, ना ही इसमें क्यूब हो रहा है और ना ही इसका दोस्तों स्क्वायर हो रहा है। और क्यूब स्क्वायर होने पर दोस्तों दो सौ चौरानवे आना चाहिए था, यहाँ पर दोस्तों तीन सौ छत्तीस आ रहा है, तो यही सबसे दोस्तों हमारा अलग हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह का सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह दोस्तों ये, ये तो बिल्कुल ईजी है ना दोस्तों, आपको दिख रहा होगा सोलह दूनी बत्तीस, उन्नीस दूनी अड़तीस और तेईस दूनी छियालीस। लेकिन दोस्तों जो ऑप्शन नंबर सी है ना, इसमें कितना दिया दोस्तों इक्कीस चालीस, यानी इक्कीस का पाड़े में चालीस तो कट आता ही नहीं, यानी इक्कीस चालीस से विभाजित है ही नहीं, जबकि बाकी के विभाजित हैं, यानी तेईस दूनी छियालीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, सोलह दूनी बत्तीस, लेकिन इक्कीस चालीस से विभाजित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह, फटाफट बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों।
बिल्कुल इजी है दोस्तों, जरा आप देखिएगा इसको ध्यान से। जो बारह दिया गया है ना, इसको क्या दोस्तों इसने पलट दिया, यानी बारह को दोस्तों क्या लिख दिया, यहाँ पर दो लिख दिया, यहाँ पर एक, यानी बारह को पलट के कितना लिख दिया दोस्तों इक्कीस, और तेईस को पलट कर दोस्तों यहाँ पर कितना लिख दिया है बत्तीस, और चौंतीस को पलट कर दोस्तों यहाँ पर कितना लिख दिया है तैंतालीस, लेकिन पचपन को पलट कर दोस्तों पचपन ही तो आएगा, तो ये पैंसठ कहाँ से आ गया, तो यही ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों पचपन को पलट कर पचपन ही तो आएगा, यहाँ पर तो पैंसठ दे दिया है, लेकिन बाकी में दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। चौंतीस को पलटा तैंतालीस, तेईस को पलटा तो बत्तीस, बारह को पलटा तो इक्कीस, लेकिन पचपन को पलटने पर दोस्तों पचपन आना चाहिए था, यहाँ पर दिया है पैंसठ, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस बीस इक्कीस, तो जल्दी से बताइए दोस्तों फटाफट इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर पहुंच चुके हैं दोस्तों, जल्दी से बताइएगा, बिल्कुल ईजी है दोस्तों, जल्दी से बताइएगा दोस्तों फटाफट इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों ऐसी कंडीशन में दोस्तों एक बार इनका क्या करेंगे दोस्तों, इनका अंतर देखेंगे। जैसे पाँच में से दो गया दोस्तों, यहाँ पर कितना आ रहा है दोस्तों, पाँच में से दोस्तों यदि हम माइनस का दो करेंगे दोस्तों कितना आएगा दोस्तों, यहाँ पर तीन आ रहा है, कितना आ रहा है दोस्तों, तीन आ रहा है दोस्तों यहाँ पर। और उन्नीस में से देखिए सोलह, इसमें दोस्तों कितने का अंतर है दोस्तों, इसमें भी दोस्तों तीन का अंतर है। और दोस्तों सत्ताईस में से तीन में से कितना का अंतर है दोस्तों, सत्ताईस और तेईस का, यहाँ पर दोस्तों चार का अंतर है। और इकतीस और दोस्तों अट्ठाईस में दोस्तों कितने का अंतर है दोस्तों, यहाँ पर भी तीन का अंतर है कि अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस। देखिएगा दोस्तों तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों बाकी के जो ऑप्शन दिए गए उनमें से सभी में से तीन का अंतर है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों चार का अंतर है, तो यही सबसे हमारा अलग हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस, जल्दी से बताइए दोस्तों फटाफट इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बताइएगा दोस्तों जल्दी से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल इजी है दोस्तों, यदि आपको पता है कि सम संख्याएं कौन सी होती हैं, विषम संख्याएं कौन सी होती हैं और अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं, तो आप इसे चुटकियों में सॉल्व कर देंगे भाई। जल्दी से बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यदि दोस्तों आपने चुना है ऑप्शन बी तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, क्योंकि दोस्तों जो सैंतालीस और उनचास है दोस्तों ये कैसी हैं, ये अभाज्य संख्याएं नहीं हैं, ये तो कट सकती हैं दोस्तों, लेकिन जो बाकी की जो ए और बी और ए सी डी ऑप्शन दिए गए हैं ना दोस्तों, ए सी और ए डी, ये जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं ना दोस्तों, ये सभी कैसी संख्याएं हैं दोस्तों, इसमें सभी अभाज्य संख्याएं हैं, लेकिन ऑप्शन बी में दोस्तों अभाज्य संख्याएं नहीं हैं, तो ऑप्शन बी हमारा दोस्तों सबसे अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्कीस, जल्दी से बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका तो आपको जवाब देना पड़ेगा भाई, गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन दोस्तों हम आपको अभी पिछले ही क्वेश्चन में करवा के आए हैं। जल्दी से बताइए दोस्तों इसका लॉजिक क्या है, इस लॉजिक को हम अभी करवा के आए हैं दोस्तों। जल्दी से बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
गलत नहीं होना चाहिए मेरे भाई, बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए इसका क्वेश्चन नंबर 21 का। देखिए दोस्तों एक बार इनको हम ऐड करेंगे ना दोस्तों, तीन दो पाँच एक छः भैया क्या आ रहा है, इनको ऐड करके लिखा गया है। पाँच दो सात एक आठ भैया एक इनको भी ऐड करके लिखा गया है। चार दो छः एक सात इनको क्या किया गया दोस्तों, ऐड करके लिखा गया है। दो एक तीन एक चार भैया यहाँ पर चार आना चाहिए था, यहाँ पर दोस्तों तीन दे दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इनको क्या किया गया, इनको ऐड करके लिखा गया है, लेकिन ऑप्शन डी में दोस्तों चार आना चाहिए और यहाँ पर दोस्तों तीन दिया गया। अब आपके सामने आता है दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन और यहीं से दोस्तों हमारा चैप्टर समाप्त हो जाएगा और आपकी बार पढ़ेंगे दोस्तों अपना नया चैप्टर। तो बताइएगा दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से फटाफट क्वेश्चन नंबर बाईस और तेईस का। दोस्तों इस पार्ट थ्री में दोस्तों हम आपको ट्वेंटी थ्री क्वेश्चनों का संग्रह लेकर आए थे, जो कि आपके सभी एग्जाम जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हुए हैं ना, उस सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो जल्दी से बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों ये काफ़ी थोड़ा मॉडरेट क्वेश्चन है, तो जल्दी से आप बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए दोस्तों इसी कंडीशन में हमको क्या करना होता है दोस्तों, जैसे डी दिया गया है तो सबसे पहले दोस्तों इनकी रैंकों को लिखेंगे। जी की रैंक कितनी, डी की रैंक कितनी होती है दोस्तों, चार होती है, और जी की रैंक कितनी होती है दोस्तों, सात होती है। और यहाँ पर जो दोस्तों दो दिया गया है ना, एक मिनट दोस्तों, जी की रैंक कितनी होती है दोस्तों, सात होती है। अब देखिए दोस्तों अब हमको करना क्या होगा ऐसे क्वेश्चन में, जैसे कि यहाँ पर दोस्तों डी दिया है, डी की रैंक कितनी है दोस्तों, चार दी गई है, और जी की रैंक कितनी है दोस्तों, सात दी गई है। हम इसको सात और चार को दोस्तों क्या करेंगे दोस्तों, इनको हम एक बार माइनस करेंगे दोस्तों। कितना करेंगे, माइनस, या फिर इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे डी दिया है, डी की रैंक कितनी है दोस्तों, चार है, और ये जो दो दिया गया है ना दोस्तों, इस डी और इस दो को हम आपस में ऐड करेंगे दोस्तों, तो चार और दो दोस्तों कितना हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा। और जी की रैंक कितनी होती है दोस्तों, सात होती है, तो इसको सात से हम छः को माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा दोस्तों, एक बचेगा दोस्तों। अब ये देखना है कि यही कंडीशन दोस्तों बाकी के क्वेश्चन में भी फॉलो कर रही है या नहीं। यदि फॉलो करेगी तो दोस्तों यही लॉजिक होगा, और यदि फॉलो नहीं करेगी तो इसका कोई और लॉजिक हो सकता है। अब देखिए दोस्तों हमने इसमें क्या किया था, डी की रैंक को काउंट किया था, इसमें ई की रैंक कितनी होती है दोस्तों, पाँच होती है। अब डी और दो, दो को हमने ऐड किया था ना, डी की रैंक चार और दो कितना हुआ था दोस्तों, छः। अब इसमें भी ऐसा करेंगे, ई की रैंक पाँच और ये पाँच दिया गया है ना, तो इनको आपस में क्या करेंगे दोस्तों, ऐड कर लेंगे, तो पाँच पाँच दोस्तों कितना हो जाएगा दोस्तों, दस। और के की रैंक कितनी होती है दोस्तों, ग्यारह, और ग्यारह को जो इनका अंतर देखें तो कितने का अंतर आया दोस्तों, एक का अंतर, यानी इसमें भी दोस्तों एक का डिफरेंट है। अब ऑप्शन नंबर सी को चेक करेंगे दोस्तों, जे की रैंक कितनी होती है दोस्तों, दस होती है।
और जब दस और हम छः को ऐड करेंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, दस छः सोलह। और आर की रैंक कितनी होती है दोस्तों, अठारह। और अठारह और सोलह में दोस्तों कितने का डिफरेंस है, दो का डिफरेंस है इसमें दोस्तों। इसमें एक का आया, इसमें एक का आया, इसमें दो का आया। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर डी को देखते हैं, ऑप्शन डी को। पी की रैंक दोस्तों सोलह होती है और सोलह में जब हम दोस्तों आठ जोड़ेंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा दोस्तों, चौबीस हो जाएगा। और बाई की रैंक दोस्तों कितनी होती है, बाई की रैंक दोस्तों कितनी होती है, पच्चीस होती है। और जब पच्चीस और चौबीस में दोस्तों डिफरेंस कितने का है दोस्तों, एक का डिफरेंस आया। जबकि देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी में सभी में क्या है लॉजिक, तो देखो सभी का वही चल रहा है सेम, लेकिन जो ऑप्शन सी है दोस्तों इसमें आ रहा है डिफरेंस दो का, बाकी के ऑप्शन में दोस्तों एक का डिफरेंस है। तो ऑप्शन नंबर सी दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों काफ़ी कभी क्वेश्चन ऐसे हो जाते हैं जो थोड़ा टफ हो जाते हैं, लेकिन दोस्तों यदि आप इसको थोड़ा और एक बार देखेंगे ना तो आपको इससे बिल्कुल रिलेटेड कोई भी गलती आपको महसूस नहीं होगी दोस्तों, बिल्कुल आप इसको राइट कर देंगे। तो इसको ऐसे क्वेश्चन को आप दोस्तों एक दो बार इस, इस वीडियो को देखेंगे ना तो ऐसे क्वेश्चन आपको अच्छे से कवर हो जाएंगे। और दोस्तों जब हम आपको यूपी पुलिस कांस्टेबल का प्रैक्टिस सेट कराएंगे तो ऐसे क्वेश्चन आपको काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो वहाँ से आपके सभी डाउट्स सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप उनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएंगे। अब है दोस्तों क्वेश्चन लास्ट है दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर तेईस दिया गया है। अब बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों इसका लॉजिक क्या हो सकता है, जैसे डी दिया है, डी की रैंक कितनी होती है दोस्तों, चार होती है, और आर की रैंक दोस्तों कितनी होती है, अठारह। और अठारह और चार को जब हम दोस्तों ऐड कर लेंगे तो अठारह चार दोस्तों कितना आ गया, बाईस आ गया ना। जी की रैंक दोस्तों कितनी होती है, सात होती है। एम की रैंक कितनी होती है दोस्तों, तेरह होती है। यदि हम तेरह और सात को यदि हम दोस्तों ऐड कर दें तो कितनी क्या उनतीस आ रहा है दोस्तों, तेरह सात दोस्तों ऐड करेंगे तो दोस्तों हमारा बीस आ रहा है, यानी उनतीस आ नहीं रहा है, तो ये तो भाई गलत हो गया। अब सी और को चेक कर ले, टी की रैंक दोस्तों बीस होती है, पी की रैंक दोस्तों सोलह होती है। यदि हम बीस और सोलह को ऐड करके छत्तीस आ रहा है भैया, आ गया ना, बीस दस तीस छः छत्तीस, यानी सेम लॉजिक ए जैसा हो गया ना। ऑप्शन नंबर डी को चेक कर लेते हैं। वी की रैंक दोस्तों कितनी होती है, बाईस होती है, और बी की रैंक दोस्तों कितनी होती है, बी की रैंक दोस्तों दो होती है। यदि बाईस में दोस्तों हम दो ऐड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस, यानी सेम लॉजिक है। लेकिन जो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है ना दोस्तों, इसमें वो लॉजिक फॉलो नहीं कर रहा है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों तेरह सात क्या हो रहा है दोस्तों, बीस हो रहा है, यहाँ पर उनतीस दिया गया है। यानी इस क्वेश्चन में दोस्तों क्या लॉजिक निकल के आया कि जो वर्ड दी लेटर दिए गए लेटर का योग इनके मिडल में दिया गया है, यानी इन लेटरों का योग इनके मिडल में लिखा है, यानी लेटरों की रैंक का योग इनके मिडल में दिया गया है। टी की रैंक बीस, पी की रैंक सोलह और इनका योग छत्तीस, बी की रैंक बाईस, बी की रैंक दो, इनका योग चौबीस, डी की रैंक चार, आर की रैंक अठारह, इनका योग बाईस। लेकिन दोस्तों इसमें तो आया ही नहीं, इसमें आ रहा है बीस, लेकिन यहाँ दिया है उनतीस, तो ये दोस्तों सबसे अलग हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। दोस्तों ये ऐसे ही क्वेश्चन आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल में आते हैं, इससे दोस्तों ज़्यादा टफ नहीं बनेंगे आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल में। दोस्तों ये क्वेश्चन वो हैं जो आपके दिल्ली पुलिस कांस्टेबल और यूपीएसआई तथा जेल वार्डन में आए हुए क्वेश्चन हैं दोस्तों। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके यूपी कांस्टेबल में बनेंगे दोस्तों और बाकी की भी अन्य परीक्षाओं में बनेंगे। तो दोस्तों क्लासिफिकेशन आज से दोस्तों हमारा पूरे तरीके से कंप्लीट होता है। दोस्तों आज हमने इसका पार्ट थ्री भी कंप्लीट कर लिया है। अब दोस्तों आपके सामने रीजनिंग का कोई अच्छा सा चैप्टर हम आपके सामने लाएंगे दोस्तों। तो तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और यदि दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आप सभी प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे हम आप लोगों को ऐसे ही मज़ेदार ट्रिक और वीडियो के साथ। धन्यवाद।